Rahul Gandhi काफी दिनों से ओबीसी का एक गाना गुनगुना रहे हैं। आज वो मध्य प्रदेश पहुंचते हैं, जहां पर उन्होंने एक बार फिर से ओबीसी का वही रटा रटाया गाना गाना शुरू कर दिया। इससे पहले Rahul Gandhi ने बड़े भौकाल से लोकसभा में पीएमओ में तैनात ओबीसी अधिकारियों का मुद्दा उठाया और सरकार की तरफ से बिना जवाब लिए बड़ी रंगबाजी के साथ बाहर चले गए थे। पर एक कहावत है कि जिनके खुद के घर शीशे के होते हैं वो दूसरों के घर पर पत्थर नहीं फेंका करते। आज मैं आपको बताऊंगा कि कांग्रेस पार्टी की सरकार जिन राज्यों में है उनमें कितने बड़े पदों पर ओबीसी अधिकारी कांग्रेस ने बैठाए हैं और इंडिया गठबंधन में जो पार्टियां हैं उनके राज्यों में वर्तमान में कितने ओबीसी अधिकारी अच्छे पदों पर तैनात हैं। नमस्कार, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं the news plug का खास सेगमेंट पोल खोल। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने भले ही सरकार में ओबीसी अधिकारियों की नियुक्ति का मुद्दा उछालकर ओबीसी को लुभाने की कोशिश की हो कि इस समुदाय के केवल तीन केंद्रीय सचिव केंद्र सरकार में महत्वपूर्ण पदों पर तैनात हैं, पर कांग्रेस में वर्तमान में ओबीसी अधिकारियों के तैनात करने के मामले में उनकी रिपोर्ट का ट्रैक रिकॉर्ड बड़ा खराब है। वर्तमान में कांग्रेस शासित चार राज्यों में सरकार है और मुख्य सचिव सारे जनरल यानी कि सामान्य वर्ग के ही हैं। इसी तरह कांग्रेस के गठबंधन सहयोगियों के नेतृत्व वाले छह राज्यों में से केवल तमिलनाडु में आरक्षित वर्ग यानी कि एस टी से संबंधित मुख्य सचिव है। अब कांग्रेस और उनके सहयोगियों द्वारा शासित राज्यों में मुख्य सचिव के बारे में जान लीजिए कि कितने मुख्य सचिव आखिरकार ओबीसी हैं। हिमाचल प्रदेश में प्रबोध सक्सेना है जो जनरल श्रेणी से आते हैं और हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकार है। अनुराग वर्मा पंजाब, उषा शर्मा राजस्थान, वंदिता शर्मा कर्नाटक, आमिर सुबहानी बिहार, एच के द्विवेदी पश्चिम बंगाल, अमिताभ जैन छत्तीसगढ़, सुखदेव सिंह झारखंड और वी वेणु केरल, सभी उच्च जाति वर्ग के हैं। ये एस टी वर्ग से शिवदास मीना है जो कि एक अपवाद है और वो तमिलनाडु के हैं। अरे अभी आप जाइए नहीं, और भी सुनिए। अब बात कांग्रेस के जितने भी पीएम रहे हैं उनकी सरकार में कितने प्रमुख सचिव ओबीसी के थे वो भी जान लीजिए। जवाहरलाल नेहरू जो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर सत्ताईस मई उन्नीस सौ चौंसठ तक देश के पीएम रहे और उनके प्रमुख सचिव अपर कास्ट के थे जिनका नाम हीरू भाई मुलीजी भाई था।
वहीं इंदिरा गांधी जो चौबीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर और फिर चौदह जनवरी उन्नीस सौ अस्सी से इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी तक देश की पी एम रही। उनके समय में भी सभी प्रमुख सचिव अपर कास्ट के ही थे, जिनका नाम था एल के झा। वो उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक प्रमुख सचिव रहे। उसके बाद फिर पी एन धार बने जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर तक रहे। बाद में पी सी अलेक्जेंड्रा रहे जो उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ चौरासी तक रहे। ये सभी अपर कास्ट के ही आते हैं। अब राजीव गांधी की बात कर लेते हैं। राजीव गांधी जब तीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी से दो दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक देश के प्रधानमंत्री रहे तो उनके समय में पी सी अलेक्जेंड्रा, सरला गेरवाल और बीजी गणेश प्रमुख सचिव रहे। ये सभी भी अपर कास्ट के ही थे। वहीं अब मनमोहन सरकार की बात करें तो मनमोहन सरकार में दो हज़ार चार से लेकर चौबीस चौदह तक टी के ए नायक और पुलक चटर्जी प्रमुख सचिव थे और ये सभी भी अपर कास्ट से ही आते थे। यानी कि देश की आजादी से लेकर दो हज़ार चौदह तक केंद्र में प्रमुख सचिव एक भी ओबीसी से नहीं था, बस उसमें दो ज्वाइंट सेक्रेटरी थे जो ओबीसी के थे। यानी कि जब से देश आजाद हुआ है उस समय से लेकर आज तक सड़सठ सालों में देश में मात्र दो ज्वाइंट सेक्रेटरी ओबीसी वर्ग से हुए। वहीं बात अगर केंद्र की मोदी सरकार की करें, जिनका कार्यकाल अभी नौ साल का हुआ है, उस सरकार में आठ प्रमुख सचिव ओबीसी हुए और पचपन ज्वाइंट सेक्रेटरी भी ओबीसी हुए। सरकारी रिकॉर्ड बताते हैं कि उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ नवासी तक स्वर्गीय राजीव गांधी प्रधानमंत्री की सरकार का कोई भी सचिव किसी आरक्षित वर्ग यानी कि एस सी एस टी से नहीं था, जबकि दो हज़ार तेईस यानी आज के दिन में सात सचिव एस सी वर्ग के हैं और पांच एस टी वर्ग के भी हैं। और वहीं जबकि दो हज़ार चौदह में ओबीसी श्रेणी से संबंधित यानी कि अतिरिक्त सचिव और संयुक्त सचिव रैंक के केवल दो अधिकारी थे और आज ये संख्या बढ़कर तिरसठ हो गई है। कांग्रेस शासन के दौरान कांग्रेस प्रधानमंत्री यानी कि इंदिरा गांधी, राजीव गांधी और मनमोहन सिंह के प्रधान सचिव और सचिव के रूप में कार्य करने वाले सभी अधिकारी सामान्य श्रेणी से आते थे। Rahul Gandhi को शायद थोड़ा सामान्य ज्ञान लेने की जरूरत है अभी। खैर, वो Rahul Gandhi हैं, जो भी करेंगे उन वो उनके लिए उनके चरण चुंबक चाटने वाले लोग उनकी वाहवाही करते रहेंगे। वैसे आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स पर लिख कर जरूर बताइए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।